नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Star Education YouTube platform पे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम बात कर रहे थे Rajasthan Gk के 1000 प्रश्नों के बारे में, जिसका आज दसवां भाग है जो कि अपन डिस्कशन करने वाले हैं। हमेशा की तरह आज भी हम 40 प्रश्न हैं जो कि यहाँ पे एनालिसिस करने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम से आप राजस्थान के किसी भी फील्ड में दे रहे हैं सभी के लिए महत्वपूर्ण होगा। चाहे वो आप patwar का दे रहे हैं, चाहे वो police का दे रहे हैं या फिर Reet का दे रहे हैं, सभी के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है जो कि यह रहता है। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के अपने पहले प्रश्न के साथ, यानी कि अपन प्रश्न कर चुके हैं 360 कंप्लीट कर चुके हैं और आज अपने पास है 361 से 400 तक हैं जो कि अपन डिस्कशन करने वाले हैं। तो तीन सौ इकसठवां प्रश्न है, अफ्रीका का गांधी किसे कहा जाता है? तो अफ्रीका का गांधी है जो कि नेल्सन मंडेला को कहा जाता है। नेल्सन मंडेला को अफ्रीका का गांधी कहा जाता है। नेक्स्ट है विश्व का दूसरा गांधी। तो विश्व का दूसरा गांधी कहे या फिर अफ्रीका का गांधी कहे, दोनों का ही सही आंसर क्या हो जाएगा? नेल्सन मंडेला यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पे फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो फ्रंटियर गांधी के नाम से खान अब्दुल गफ्फार खान को है जो कि जाना जाता है। तो यहाँ आपका सही आंसर है खान अब्दुल गफ्फार खान। नेक्स्ट प्रश्न है, मेवाड़ का कीका किस शासक को कहा जाता है? तो कीका के नाम से किस शासक को जाना जाता है? और इसका सही आंसर है राणा प्रताप है जो कि इसका सही आंसर हो जाएगा। पिछला जो लाइब्रेरियन एग्जाम जो हुआ था, लाइब्रेरियन एग्जाम थर्ड ग्रेड का, उसके अंदर यह प्रश्न है जो कि पूछा गया था, कीका के नाम से किस शासक को जाना जाता है? तो राणा प्रताप को। अगला प्रश्न है, नौटंकी के सिरमौर के नाम से कौन प्रसिद्ध है? नौटंकी के सिरमौर, तो नौटंकी के सिरमौर है वो मास्टर गिरिराज प्रसाद कामा को जाना जाता है, मास्टर गिरिराज प्रसाद कामा। नेक्स्ट है, सुरनाई का जादूगर किसे कहा जाता है? तो सुरनाई का जादूगर है जो कि पेपे खां को कहा जाता है। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। सुरनाई का जादूगर तो पेपे खां को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भैंसों का चितेरा किसे कहा जाता है? तो भैंसों का चितेरा गोवर्धन लाल बाबा को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? गोवर्धन लाल बाबा को भैंसों का चितेरा कहा जाता है। यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मारवाड़ की नूर जहां। तो मारवाड़ की नूर जहां जो कि गुलाब राय को कहा जाता है। नूरजहां कौन थी? नूरजहां थी यहाँ पे जहांगीर के समय वहाँ पे जो जहांगीर की ये पत्नी थी इसने काफ़ी ज़्यादा राज्य शासन में हस्तक्षेप कर दिया था और इसीलिए जो गुलाब राय है इसने भी यहाँ पे मारवाड़ में इसी तरह यहाँ पे हस्तक्षेप किया था, इसलिए कहा जाता है गुलाब राय को मारवाड़ की नूरजहां। नेक्स्ट है कलयुग का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? तो कलयुग का वाल्मीकि हरिदास निरंजनी को कहा जाता है। तो यहाँ पे सही आंसर है हरिदास निरंजनी। नेक्स्ट है सुल्तान ए तारकिन के नाम से किसे जाना जाता है? तो हमीदुद्दीन नागौरी है, उसे सुल्तान ए तारकिन के नाम से जाना जाता है, हमीदुद्दीन नागौरी को। अगला प्रश्न देखते हैं यहाँ पे महबूब ए इलाही के नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? तो महबूब ए इलाही के नाम से भी हमीदुद्दीन नागौरी प्रसिद्ध है, महमूद ए इलाही। अगला प्रश्न देखते हैं यहाँ पे सन्यासी का सुल्तान किसे कहा जाता है? यानी कि सन्यासियों का सुल्तान के नाम से भी हमीदुद्दीन नागौरी को जाना जाता है। यह प्रश्न है जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है हिंदू सुल्तान के नाम से किसे जाना जाता है? हिंदू सुल्तान, तो हिंदू सुल्तान है जो कि राणा कुंभा को कहा जाता है। राणा कुंभा जिन्होंने मेवाड़ में काफ़ी सारे दुर्गों का स्थापत्य कला का जनक है, जो कि राणा कुंभा को भी जाना जाता है। अगला है हिंदू पथ के नाम से किस शासक को जाना जाता है? तो हिंदू पथ है जो कि राणा सांगा को कहा जाता है हिंदू पथ। हिंदू पथ राणा सांगा और हिंदू सुल्तान है जो कि राणा कुंभा हो गया। अगला है आधुनिक जयपुर के निर्माता के नाम से कौन मशहूर हैं? तो आधुनिक जयपुर के निर्माता हैं जो कि हो जाएगा यहाँ पे मिर्जा इस्माइल, यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है बपंग के जादूगर। तो बपंग एक वाद्य यंत्र है और इसके यहाँ पे आपसे पूछा गया है जादूगर कौन है? तो इसके जादूगर हैं जो कि जहूर खां मेवाती को माना जाता है, जहूर खां मेवाती। अगला है कामायचा के जादूगर किसे कहा जाता है? कामायचा भी एक वाद्य यंत्र है और इसका जादूगर कमल साकर खां को जाना जाता है। साकर खां मांगनियार को कमायचा का जादूगर माना जाता है। अगला है सहस्त्र क्रांति का जनक। तो सशस्त्र क्रांति का जनक है जो कि गोपाल सिंह राव खरवा को यहाँ पे सशस्त्र क्रांति का जनक है जो कि माना जाता है। अगला प्रश्न है सुल्तान ए हिंद के नाम से किसे जाना जाता है? तो सुल्तान ए हिंद के नाम से मोइनुद्दीन चिश्ती को जाना जाता है, मोइनुद्दीन चिश्ती सुल्तान ए हिंद। अगला है जाटों का प्लेटो किसे कहा जाता है? तो राजा सूरजमल को यहाँ पे जाटों का प्लेटो है जो कि कहा जाता है।
अगला है अफलातून राजा। तो अफलातून राजा भी यहाँ पे राव राजा सूरजमल है उसे कहा जाता है जाटों का प्लेटा। और अफलातून राजा है जो कि दोनों ही किसको कहा जाता है? राजा सूरजमल को। अगला है राजस्थान जुबान की मसाल के नाम से कौन जाना जाता है? तो राजस्थान जुबान की मसाल के नाम से डॉक्टर सीताराम लालस को जाना जाता है। अगला है राजस्थान का कबीर किसे कहा जाता है? तो रामदेव जी को राजस्थान का कबीर है जो कि कहा जाता है। अगला है माच ख्याल के पितामह के नाम से किसे जाना जाता है? माच ख्याल के पितामह, तो माच ख्याल के पितामह है जो कि बंसूलाल खमसेरा को जाना जाता है। किसका? माच ख्याल के बारे में आपसे पूछा गया है और इसके जो है वो बंसूलाल खमसेरा यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला है लाल क्रांति का संबंध। तो लाल क्रांति रेड रिवोल्यूशन के बारे में बात करें तो इसके जो संबंध है वो है टमाटर और मांस के उत्पादन से संबंधित हैं। पीली क्रांति का संबंध की बात करें तो तिलहन उत्पादन से संबंधित हो जाएगी पीली क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रूड ऑयल व पेट्रोलियम से संबंधित क्रांति कौन सी है? तो क्रूड ऑयल व पेट्रोलियम से संबंधित क्रांति है वो हो जाएगी काली क्रांति, यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला है नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो मत्स्य उत्पादन से संबंधित हो जाएगा नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे गोल क्रांति का संबंध, तो गोल क्या हो जाएगी? आलू, तो आलू उत्पादन से संबंध हो जाएगी गोल क्रांति। नेक्स्ट है झींगा या प्रौण नामक मछली के उत्पादन के नाम से जाना जाता है, तो गुलाबी क्रांति, गुलाबी क्रांति यहाँ पे हो जाएगी झींगा उत्पादन, ठीक है। अगला देखते हैं भ्रष्टाचार के खिलाफ सदाचार पैदा करने से संबंधित क्रांति कौन सी है? तो यह बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, भ्रष्टाचार के खिलाफ सदाचार के लिए हो जाएगी गंगा क्रांति, यहाँ पे सही आंसर है। रजत क्रांति का संबंध की बात करें तो अंडों के उत्पादन से संबंध हो जाएगी रजत क्रांति। अगला है दूसर क्रांति से संबंध किसका है? तो दूसर क्रांति है जो कि सीमेंट उद्योग से संबंध रखती है, दूसर क्रांति सीमेंट उद्योग। अगला प्रश्न है कपास उत्पादन से संबंधित क्रांति का संबंध किससे है? तो सिल्वर रेशा क्रांति, तो यानी कि जो सिल्वर रेशा क्रांति है उसका संबंध हो जाएगा कपास के उत्पादन से। और जो स्वर्ण रेशा क्रांति हो जाएगी उसका संबंध हो जाएगा जूट के उत्पादन से। तो दोनों ही बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला है सुजलाम सुफलाम क्रांति का संबंध किससे है? तो माही नदी से हो जाएगा सुजलाम सुफलाम क्रांति का संबंध माही नदी।
अगला प्रश्न है सनराइज क्रांति का संबंध। तो सनराइज क्रांति का संबंध है वो हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों से संबंधित हो जाएगी। सनराइज क्रांति इलेक्ट्रॉनिक उद्योगों से संबंधित, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक उद्योग। अगला प्रश्न है जैव तकनीकी से कृषि उत्पादन में वृद्धि से संबंधित क्रांति कौन सी है? तो सदाबहार क्रांति हो जाएगी, जैव तकनीकी और कृषि उत्पादन में वृद्धि से संबंधित। अगला है सुनहरी या स्वर्ण क्रांति, तो इसका संबंध हो जाएगा फल फूल व बागवानी से संबंधित यहाँ पे उत्पादन है वो संबंधित हो जाएगी सुनहरी या स्वर्ण क्रांति। नेक्स्ट है यहाँ पे सेफ्रॉन क्रांति का संबंध किससे है? तो जम्मू कश्मीर में केसर के उत्पादन बढ़ाने से जो संबंधित क्रांति है वो कहलाती है सेफ्रॉन क्रांति। बहुत ज़्यादा लास्ट प्रश्न है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सेफ्रॉन क्रांति जम्मू कश्मीर में केसर का उत्पादन बढ़ाने से संबंध रखती है। सो फ्रेंड्स, ये थे आज के अपने महत्वपूर्ण सेशन। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। धन्यवाद, जय हिंद।